हेलो जय हिंद दोस्तों 9 मार्च 2024 शनिवार के लिए आप सभी लोगों के लिए लेकर आ रहा हूं मैं आठ बड़ी भर्तियों के फॉर्म। जी हां दोस्तों, all India male and female सभी के लिए इसमें वैकेंसियां रहने वाले हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बिजली विभाग, सीबीएसई बोर्ड, सेल एंड और offline वैकेंसीज के बारे में। तो कहीं भी न जाएगा दोस्तों, ये हमारा लगातार पांचवा वीडियो आज का रहने वाला है। इसके अलावा दोस्तों आपको मैं हमारे चैनल के ऊपर इजी government job के बारे में जानकारी प्रदान करता हूं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा मोटिवेशनल क्यूड हमारे मोटिवेशनल सर की ओर से। शोर मत कर अभी गमों की रात है, धज्जियां उड़ा देंगी बस कुछ दिनों की बात है। ये दोस्तों हमारे कुमार गौरव सर है, इनके दोस्तों ये हमारे मोटिवेशनल गुरु है, सबके मोटिवेशनल गुरु है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये पढ़ाते हैं। तो दोस्तों आज हो रहे नौ मार्च के बारे में आपकी जो vacancy है उसके बारे में अभी हम चलते हैं। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट वैकेंसियाँ इसलिए रहने वाली हैं क्योंकि इनके अंतर्गत दोस्तों बहुत सारे पदों पर वैकेंसियाँ ऑलरेडी अपलोड की जा चुकी है। तो सबसे पहले हम vacancy के ऊपर चलते हैं जो आई है दोस्तों सेल के अंतर्गत। जी हाँ दोस्तों, सेल इसको रिक्रूटमेंट 2024 की vacancy रहने वाली है, जिसका दोस्तों ट्रेड अप्रेंटिस के अंतर्गत नौ तीन सौ दो टोटल vacancy आई है। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो 4 मार्च 2024 इसकी इंपॉर्टेंट डेट रहने वाले हैं। लास्ट डेट की बात करें तो दोस्तों 19 मार्च तक आप इसके फॉर्म भर पाओगे। इसका दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेंथ प्लस आईटीआई इसमें मांगा गया है। एज लिमिट आपकी 18 साल से लेकर 28 साल रहने वाले हैं। आपका सिलेक्शन मेरिट बेस्ड रहने वाला है, यानी बिना किसी एग्जाम की रहने वाला है। इसकी ऑफिशियल साइट है दोस्तों SAIL dot government dot in या फिर दोस्तों सेल कैरियर्स डॉट कॉम पर जाके आप इसको चेक कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट vacancy अपनी राजस्थान के अंतर्गत। जी हाँ दोस्तों, आरपीएससी रिक्रूटमेंट 2024 में यह है दोस्तों physical trainer, training instructor PTI और लाइब्रेरियन के नंबर ऑफ वैकेंसीज कम है दोस्तों, 40 वैकेंसीज की आई है भर्ती। इसमें दोस्तों 12 मार्च से लेकर 10 अप्रैल तक फॉर्म चलने वाले हैं, लेकिन इसमें दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री मांगी गई है। आपका सिलेक्शन रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के बेस पे रहने वाला है। नेक्स्ट vacancy की ओर चलते हैं दोस्तों। अपनी ऊपर की ज़्यादातर vacancy हम चेक कर लेते हैं जो इंपॉर्टेंट आपके लिए vacancy रहती है उसके बारे में हम दोस्तों मेनली थोड़ा सा फोकस करेंगे, बाकी सभी वैकेंसियों की अपडेट मैं आपको दे दूंगा। इसके अलावा दोस्तों नंबर टू vacancy की ओर हम चलते हैं जो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यह है दोस्तों पावर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड के अंतर्गत, यानी बिजली विभाग की vacancy रहने वाले हैं, जिसमें दोस्तों टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड की, जूनियर अकाउंट्स की, स्टोर असिस्टेंट की और भी वैकेंसियाँ आई है। नंबर ऑफ vacancy 2610 आपकी रहने वाले हैं। इसके स्टार्टिंग फॉर्म 1 अप्रैल 2024 से हो जाएंगे और लास्ट डेट 30 अप्रैल 2024 रहने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों एक vacancy की अपडेट और मैं दे देता हूं। Ssc mts की vacancy फिलहाल कुछ दिनों में ही आने वाले हैं, तो उसकी vacancy के लिए भी आप जुट जाइए दोस्तों। इसके अंतर्गत आपको क्या-क्या चाहिए, क्या-क्या करना है, उसके लिए मैंने अलग से 10 मिनट का एक वीडियो बना रखा है, तो वो आप जाके चेक कर सकते हैं।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इस भर्ती के लिए टेंथ पास से लेकर डिप्लोमाधारी सभी के लिए वैकेंसियाँ रहने वाली हैं। इसमें दोस्तों आपकी एज लिमिट भी थोड़ी सी ज़्यादा छूट दी गई है। आपका सिलेक्शन प्रोसेस सिर्फ कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट से होने वाला है। नेक्स्ट Vacancy आई है जो दोस्तों है वेस्ट बंगाल पुलिस डिपार्टमेंट के अनुसार। ये आई है दोस्तों सब इंस्पेक्टर एसआई के पदों पर चार सौ चौंसठ टोटल पोस्ट रहने वाले हैं। जिस कैंडिडेट के पास डिग्री है वो इस फॉर्म को भर सकता है और आसानी से जॉब पा सकता है। नंबर फाइव Vacancy तो हमने ऑलरेडी चर्चा कर ली है। इसके अलावा दोस्तों सीबीएसई बोर्ड रिक्रूटमेंट 2024 की Vacancy रहने वाली है जो नंबर फिफ्थ की हमारी रहने वाले हैं। इसके अंतर्गत दोस्तों assistant secretary, account officer, junior engineer, junior translation officer, junior accountant और अकाउंटेंट की वैकेंसियां हैं। जो नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो 118 आपकी रहने वाली हैं। स्टार्टिंग डेट की बात करें तो 12 मार्च 2024 रहने वाली हैं। वहीं लास्ट डेट की बात करें तो 11 अप्रैल रहने वाले हैं। इसमें भी दोस्तों आपकी डिग्री मांगी गई है। नेक्स्ट की बात करें <clears throat> दोस्तों जो टेंथ पास आपकी government job है offline, वो भी मैं अब आपको बताऊंगा, तो कहीं भी नहीं जाएगा। उसकी Vacancy की डिटेल भी लेकर आप जरूरी जाना है। इसके अलावा जो नंबर वन पे हमारी Vacancy रहने वाली उसकी बात अभी हम कर लेते हैं, जो स्टोर कीपर की Vacancy आई है दोस्तों। ये भी दोस्तों कांस्टेबल के जो Vacancy आई है वो भी पश्चिम बंगाल के अंतर्गत आई है। जो कांस्टेबल मेल और कांस्टेबल फीमेल की Vacancy है। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करूँ तो दस हज़ार दो सौ पचपन Vacancy आई हैं। जो भी कैंडिडेट टेंथ पास है वो इसमें फॉर्म भर सकता है। इसके लिए दोस्तों आपको पाँच अप्रैल से लेकर फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। और दोस्तों इसकी लास्ट डेट की बात करें तो पाँच अप्रैल और सात मार्च से फॉर्म आपके चालू हो गए हैं। इसके अलावा फिजिकल इसमें टेस्ट मांगा गया है और आपका जो रनिंग वगैरह है वो थोड़ी सी अच्छे से होनी ज़रूरी है इसके अंतर्गत। नेक्स्ट की बात तो हम कर लेते हैं जो आपके लिए offline Vacancy रहने वाली हैं। जी हाँ साहिबान, ये निकली एयरपोर्ट के लिए हैंडीमैन, हैंडी वुमेन और ड्राइवर के लिए Vacancy रहने वाले हैं। बिना एग्जाम टेंथ पास की रिक्रूटमेंट ये आई है दोस्तों। यानी आपको एयरपोर्ट के ऊपर दोस्तों जो बगेज और लगेज है उनको उतारना और चढ़ाने का काम इसमें रहने वाला है। इसके अंतर्गत आपको जो फॉर्म मिलेगा वो भर के इंटरव्यू के लिए डायरेक्ट जाना होगा। जाना कहाँ है? भुवनेश्वर में आपको जाना होगा। इसके लिए भी मैंने डिटेल सी वीडियो बना रखा है, आप वो भी जाके चेक कर सकते हो। तो फिलहाल आज की Vacancy में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।